Hi, welcome to question bank craft. तो आज की वीडियो में हम अपने kanhaji के लिए एक बहुत ही सुंदर सी होली खेलने की विशेष चीज़ तैयार करने वाले हैं, जिसके लिए मैं एक छोटे से पॉट और बैंगल्स का यूज़ करूंगी। ये बना के आपको अपने kanhaji के साथ होली खेलने में और भी ज़्यादा आनंद आएगा। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले पॉट के ऊपर बेस कोट अप्लाई करेंगे, जिसके लिए आप वाइट एक्रेलिक पेंट या फिर जेसो दोनों में से कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। ये अच्छे से ड्राई हो जाए फिर मैं इसके ऊपर जो पेंट करने वाली हूँ उसके लिए यहाँ पे मैं ऐसे करके डिज़ाइन बना रही हूँ। डिज़ाइन बनाने के लिए कोई भी ऐसी पेंसिल यूज़ कर लीजिए जिस पे आप एक रफ फिगर पहले ड्रॉ कर लो। और अब इसके बाद यहाँ पे मैं इस पर कलर करना स्टार्ट करूँगी। तो पहले अगर हम एक बार पेंसिल से ड्रॉ कर लेते हैं ना तो कलर करने में आसानी रहती है और कलर बहुत ही सुंदर तरीके से पूरा कंप्लीट होता है। होली के लिए जो भी क्राफ्ट बनेगा वो तो बहुत ही कलरफुल होगा। तो यहाँ पे मैं काफ़ी सारे कलर्स का यूज़ करूँगी। अगर आपके पास कुछ लिमिटेड कलर्स हैं ना तो उनमें भी आप वाइट पेंट को मिक्स करके लाइट शेड्स बना के इसको पूरा कलरफुल कर सकते हैं। तो बस इसको ऐसे ही करके अच्छे से पेंट करते जाओ। सारे के सारे कलर्स जो आपको पसंद है और जो हमारे होली स्पेशल डीआईवाई को प्यारा बनाएंगे, सारे कलर्स को इसके ऊपर लगा दो और ये कुछ ऐसा लगेगा। तो यहाँ पे मैंने blue, kingfisher blue, light green, yellow, pink, purple बहुत सारे कलर्स का यूज़ किया है। कई कलर्स के दो दो तीन तीन शेड्स भी यूज़ किए हैं, आप भी ऐसा कर सकते हो। अब इसके ऊपर थोड़ा सा इसको रियलिस्टिक लुक दिखाने के लिए ना कुछ ज़्यादा नहीं करना है, बस एक पतला सा ब्रश लो और ऐसे करके वाइट इसके ऊपर लाइंस बना दो, जिससे इस पेंट पे काफ़ी अच्छा एक इफ़ेक्ट आएगा। बहुत सारे कलर्स हमने इस पर अप्लाई कर दिए हैं। अब इसको थोड़ा सा मैं और डेकोरेट करूँगी, जिसके लिए मैंने यहाँ पे बॉल चेन का यूज़ किया है। और बाय the way सारे कलर्स वाले जो हमने बनाए थे ना ये, इनको मैंने ब्लैक पेंट से बॉर्डर भी कर दिया है। बॉल चेन की चार लेयर्स अच्छे से अप्लाई कर लिया और ये पॉट कुछ इस तरीके का लग रहा है। तो अब इस पॉट को अच्छे से रखने के लिए एक बहुत ही प्यारा सा और एकदम यूनिक टाइप का स्टैंड मैं बनाने वाली हूँ, जिसके लिए यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी बैंगल्स का, यानी कि इस तरीके की मेटल की चूड़ियों का मैंने यूज़ किया है। फोर बैंगल्स को आपस में स्टिक कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने फेविकॉल से जस्ट इनको एक के ऊपर एक रख दिया। अब इनको कवर करने के लिए दो ऑप्शन हैं, या तो आप फूल का यूज़ कर लो, सेकेंड ऑप्शन इसका जो ऑल्टरनेटिव है वो रहेगा साटन रिबन। तो कुछ नहीं करना, बस इस तरीके से पहले इसको प्रॉपरली लॉक कर दो। और अब इसके बाद इस तरीके से ऊन को घुमाते घुमाते मैं पूरी बैंगल्स को अच्छे से कवर करूँगी। अब इसको वूल से कवर करने के लिए फेविकॉल, फैब्रिक ग्लू, ग्लूगन, किसी भी टाइप के ग्लू का आप यूज़ कर सकते हैं। कोई भी स्ट्रॉन्ग ग्लू यहाँ पे आराम से चल जाएगा।
मैंने तो फेविकॉल का ही यूज़ किया है क्योंकि वो तो हर ही चीज़ को बहुत मजबूती से स्टिक करता है। तो बहुत ही ईजी सा मेथड है, यहाँ पे इस तरीके से इसको प्रॉपरली कवर कर लेना। कवर करने के बाद ये कुछ ऐसा लगेगा। अब इसके ऊपर जो डेकोरेशन करनी है वो है इसका सबसे यूनिक पार्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वायर का। ये मेरे पास इस तरीके का ज्वेलरी वायर है, काफ़ी पतला सा वायर है, इसका मैं यूज़ कर रही हूँ। वाइट कलर के बड़े बीट्स प्लस वाइट कलर के छोटे बीट्स। चलिए अब यूज़ करना स्टार्ट करते हैं। तो इस वायर को एक अच्छी खासी लेंथ पे मैंने कट किया है और यहाँ पे मैं इसको नॉट टाई करके पूरा इसके साथ कनेक्ट कर रही हूँ बैंगल के साथ। ये इतना पतला है कि यहाँ पे इसकी नॉट भी एकदम मजबूती से टाई हो गई थी। और अब इसका जो ये एंड वाला पार्ट है, यहाँ से मैं मोतियों को पिरोना स्टार्ट करूँगी। एक छोटा बीट, फिर एक बड़ा बीट और इसके बाद एक और छोटा बीट। यहाँ पे मैंने तीन मोतियों को पिरो लिया है। और अब इसके बाद मैं क्या करूँगी, मैं इसको इस तरीके से यहाँ तक लूँगी और उसके बाद ये जो वायर है इसको मैं बैंगल के अंदर डाल के यहाँ से निकाल लूँगी। तो ये यहाँ पे इस तरीके से हो गया। अब एक साइड से मैंने सेम यही मोतियों को और पिरो दिया है। फिर इस तरीके से मैं इसको एडजस्ट करूँगी, बैंगल के अंदर से वायर को निकालूंगी और फिर से खींच दूँगी। तो ये पूरा मेथड ऐसे ही करते हुए आपको फॉलो करते जाना है और पूरे बैंगल को डेकोरेट करना है। और ये होगा हमारी बैंगल का फाइनल लुक। ये देखिए कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है, यहाँ पे मोतियों का डिज़ाइन कितना प्यारा लग रहा है और यूनिक भी। अब इसमें यहाँ पे मैं बॉल चेन को ऐड कर रही हूँ इसको थोड़ा सा और सुंदर लुक देने के लिए। यहाँ पे आप चाहें तो स्टोन चेन को भी ऐड कर सकते हैं, वो भी शाइन करेगी, काफ़ी प्यारी लगेगी, या पर्ल चेन भी काफ़ी सुंदर लगेगी इसमें। तो अच्छे से मैं अपनी बॉल चेन को एडजस्ट करूँगी और जैसे ही सारी की सारी बॉल चेन्स को स्टिक कर लेंगी, ये हमारा बैंगल कुछ ऐसा लगेगा। कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इसको स्टिक करना भी बहुत इजी था, मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट किया, दैट्स इट. और ये हो गया हमारा होली खेलने का बहुत ही प्यारा सा पॉट अपने स्टैंड के साथ तैयार। तो यहाँ पे मैं इस पॉट को इसके सेंटर पे कलर भर के इस तरीके से रख दूँगी और बहुत ही आराम से आप अपने लड्डू गोपाल जी के साथ, अपने kanhaji के साथ होली खेल सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा इजी प्रोसेस था। आई होप आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही धमाकेदार आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe.